नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV का खास शो महाराष्ट्र फाइल्स। आपके साथ मैं हूं परवीन शेख। हम लेकर हाजिर हुए महाराष्ट्र की पांच बड़ी खबरें जिनका आपसे है सरोकार। आपको बताएंगे ओवैसी की मुंबई रैली पर क्यों मचा है बवाल, दो दिन के दौरे पर शाह की बड़ी बैठक, कोर्ट से उद्धव को लगा बड़ा झटका, शिंदे के दांव से कैसे बदला चुनाव और अघाड़ी में क्यों मचा है बवाल। इसके अलावा जानेंगे कौन किसे दे रहा है चुनौती, कौन किसकी बढ़ा रहा है टेंशन। साथ ही आपको इन सभी खबरों से कराएंगे रूबरू। लेकिन तमाम बड़ी खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर डालते हैं महाराष्ट्र की टॉप हेडलाइंस पर। ओवैसी की रैली से मुंबई में लगा भयंकर जाम, लोगों ने जमकर काटा बवाल। BJP विधायक नितेश राणा का तंज, बोले इतने पोहे तो हम नाश्ते में रोज खाते हैं। महाराष्ट्र चुनाव को लेकर BJP की तैयारी में आई धार, दो दिन के दौरे पर मुंबई पहुंचे Amit Shah, बैठक में लिया बड़ा फैसला। उद्धव ठाकरे और Sanjay Raut को तगड़ा झटका, Sessions Court से ठाकरे की याचिका खारिज, पूर्व सांसद राहुल शेवाले की मानहानि से जुड़ा है मामला। CM Eknath Shinde के तीन बड़े दांव, चुनाव से पहले Mahayuti सरकार ने जीत का बनाया प्लान, अघाड़ी की बड़ी मुश्किलें। seat sharing को लेकर Sanjay Raut का बड़ा दावा, Congress ने दावे पर उठाए सवाल, महाविकास अघाड़ी में फिर मची मारधाड़। खबरों में सबसे पहले बात ओवैसी के बिगड़े बोल की। असदुद्दीन ओवैसी की एआईएमआईएम के नेता रामगिरी महाराज और BJP नेता नितेश राणे के मुसलमानों को लेकर की गई टिप्पणियों को लेकर भड़के हैं। महाराष्ट्र में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले रामगिरी महाराज और नितेश राणे का बयान जो है वो तूल पकड़ता जा रहा है। एक सितंबर को अहमदनगर के श्री रामपुर और तोपखाना इलाकों में BJP नेता नितेश राणे ने रामगिरी महाराज के समर्थन में जनसभा की थी, जहां उन्होंने एक बार फिर मुस्लिम समाज को निशाने पर लिया था। एआईएमआईएम का आरोप है कि रामगिरी महाराज ने इस्लाम और पैगंबर मोहम्मद के बारे में अपमानजनक टिप्पणी की थी, जिसके बाद एआईएमआईएम की मांग है कि नितेश राणा के अलावा हिंदू संत रामगिरी महाराज के खिलाफ कार्रवाई हो। ओवैसी का कहना है कि साठ एफआईआर दर्ज होने के बाद भी कोई एक्शन नहीं लिया गया। एआईएमआईएम के नेताओं ने महाराष्ट्र के कई शहरों से मुंबई तक शक्ति प्रदर्शन करते हुए तिरंगे के साथ संविधान रैली निकाली। हालांकि जब एआईएमआईएम का मुंबई चलो का काफिला राजधानी पहुंचा तो कई इलाकों में सड़कों पर भीषण जाम लग गया। इसके बाद ट्रैफिक के हालात बिगड़ गए और लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ा। इसके साथ ही ओवैसी ने भी बेतुका बयान दे डाला, जिस पर अब मुंबई में बवाल मचा हुआ है।
तुम अपने बाप की औलाद नहीं है। वो अपनी जाके अपनी अम्मा से पूछा, अम्मा बताओ सही सही बोलो क्या ये सच है? तो बोले हाँ, मैं अपना मुंह काला करके तेरे को पैदा करी।
तो जितने भी दुनिया में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की कोशिश कर रहे हैं, वो तमाम के तमाम वलदुल हराम हैं।
तो एक सांसद होने के नाते इस तरह की जुबान, ऐसी अभद्र भाषा क्या शोभा देती है ओवैसी को? मतलब हद हो गई। पहले तो अभद्र भाषा और ऊपर से ये जस्टिफिकेशन। ओवैसी साहब ये कहकर क्या साबित करना चाहते हैं? किसी की भाषा से अगर किसी को ठेस पहुंची है तो कानून के तहत इसकी शिकायत की जाती है। बैरिस्टर ओवैसी खुद इस बात को अच्छी तरह जानते होंगे कि कौन सी धाराएं लगेंगी, ये भी जानते होंगे, लेकिन विरोध में उतरकर ऐसी बातें करना कितना सही है। इधर इस रैली पर अब BJP विधायक नीतीश राणा ने तंज कसा है। उन्होंने तस्वीर शेयर करते हुए भीड़ की तुलना पोहे से कर दी। उन्होंने लिखा, नीतीश राणा ने कहा कि इतने पोहे तो हम नाश्ते में रोज खाते हैं। फिलहाल ये मामला शांत होता नजर नहीं आ रहा है। इधर ओवैसी भी अपनी ताकत दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं BJP भी ओवैसी पर जोरदार पलटवार कर रही है। खबरों में आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah 24 सितंबर को फिर Mumbai पहुंच गए। शाह के इस एक्शन से विपक्ष में खलबली मच गई है। आपको बता दें कि शाह दो दिन के महाराष्ट्र दौरे पर रहने वाले हैं। आगामी महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के मद्देनजर 24 और 25 सितंबर को Amit Shah नागपुर, नासिक, कोल्हापुर और छत्रपति संभाजीनगर में BJP पदाधिकारियों के साथ बैठकों की अध्यक्षता करेंगे। केंद्रीय मंत्री Amit Shah Maharashtra विधानसभा चुनाव से पहले सियासी रणनीति बनाने के लिए BJP पदाधिकारियों के संग ये बैठकें करने वाले हैं, इनकी अध्यक्षता करेंगे। मंगलवार को भी उन्होंने नागपुर और छत्रपति संभाजीनगर में कई बैठकें की, जहां नागपुर में संघ के नेताओं से भी मुलाकात की, जिससे साफ है कि महाराष्ट्र में इस बार शाह एक खास रणनीति के तहत बड़ा खेल करने की फिराक में है। वैसे जब जब शाह महाराष्ट्र के दौरे पर होते हैं तब तब महाविकास अघाड़ी के पेट में दर्द शुरू हो जाता है। वैसे Amit Shah के इस दौरे से seat sharing को लेकर भी बड़ी बैठक हो सकती है। वैसे आपको बता दें कि नवंबर या दिसंबर में महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव होने की संभावना है। वहीं Amit Shah ने नासिक और कोल्हापुर में BJP की बड़ी बैठकें की, इसकी अध्यक्षता की। राज्य BJP प्रवक्ता चंदन गोस्वामी ने सोमवार को ही बता दिया था कि वो मंगलवार दोपहर को नागपुर पहुंचेंगे और फिर विदर्भ की बासठ विधानसभा सीटों के लिए भी यहाँ पर एक बड़ी बैठक करेंगे। बैठक में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis और राज्य इकाई के अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले भी मौजूद रहे। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah मंगलवार शाम छह बजे पहुंचे संभाजीनगर और उसके बाद उन्होंने ये बैठक की। लगातार दो बैठकों की अध्यक्षता शाह ने की, जो देर रात तक चलती रही। इसके अलावा बुधवार को नासिक और कोल्हापुर में BJP पदाधिकारियों के साथ चुनावी योजना को लेकर भी शाह की बड़ी बैठक है। अब सबकी नजरें Amit Shah की इन बैठकों पर लगी है कि इन बैठकों से क्या निकल कर आता है। खबरों में आगे का रुख करते हैं। उद्धव ठाकरे और Sanjay Raut को एक बड़ा झटका लगा है, जब Mumbai Sessions Court ने पूर्व सांसद राहुल शेवाले की दायर मानहानि मामले में उनकी आपराधिक रिवीजन याचिका को खारिज कर दिया। शेवाले ने सामना में 29 दिसंबर 2022 को एक लेख को लेकर यह मामला दर्ज किया था। लेख में दावा किया गया था कि शेवाले का पाकिस्तान में व्यापारिक हित था। राहुल शेवाले अब मुख्यमंत्री Eknath Shinde के गुट के साथ हैं। उद्धव ठाकरे और संजय राउत की तरफ से पेश हुए वकील मनोज पिंगले ने ठाकरे और राउत की तरफ से अदालत में पेश होकर दलीलें दी, जबकि वकील चित्रा सालुखे ने शेवाले का प्रतिनिधित्व करते हुए इस याचिका का विरोध किया। स्पेशल जज ए यू कदम ने ठाकरे और राउत की आपराधिक रिवीजन याचिका को खारिज करते हुए कहा कि दोनों पक्षों को सुनने के बाद यह आदेश दिया गया है, रिकॉर्ड और कार्रवाई फौरन ट्रायल कोर्ट को भेजा जाए। ठाकरे और राउत को इस मामले में पहले ही मजिस्ट्रेट अदालत द्वारा समन जारी किया गया था। उन्होंने इसे चुनौती देते हुए रिवीजन याचिका दाखिल की थी। शेवाले का दावा है कि सामना में प्रकाशित ये रिपोर्ट निराधार थी और उनके राजनीतिक करियर और प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने के मकसद से बनाई गई थी। उन्होंने इसे बनावटी कहानी बिना कोई मेरिट का उदाहरण बताया। हालांकि ठाकरे और संजय राउत ने इस शिकायत को झूठा बताते हुए इसका विरोध किया। उन्होंने संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए का हवाला दिया, जो अभिव्यक्ति की आज़ादी और प्रेस की स्वतंत्रता की गारंटी देता है। खबरों में आगे बढ़ते हैं। महाराष्ट्र की Eknath Shinde सरकार ने 23 सितंबर को ब्राह्मण और राजपूत जातियों के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए दो अलग-अलग निगमों के गठन को मंजूरी दी। ब्राह्मण जातियों के लिए परशुराम आर्थिक विकास निगम और राजपूत समुदाय के लिए वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप आर्थिक विकास निगम का गठन किया जाना है और स्वरोजगार के अवसरों में आर्थिक सहायता प्रदान करेंगे। और सरकार के इस कदम के बाद माना जा रहा है कि BJP के नेतृत्व वाले गठबंधन को चुनाव में फायदा हो सकता है। इसके अलावा पुणे हाईवे अड्डे का नाम बदलकर जगत गुरु संत तुकाराम महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा रखा जाएगा और महाराष्ट्र कैबिनेट ने यह प्रस्ताव जो है वो पास कर दिया, इसे मंजूरी दे दी है। ध्यान देने वाली बात यह है कि पुणे हवाई अड्डे का नाम बदलने का प्रस्ताव नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री मुरलीधर मोहोल ने रखा था, जो पुणे से हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भी नाम बदलने का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि वो सुनिश्चित करेंगे कि इस प्रस्ताव को केंद्र का समर्थन मिले। पिछले महीने मोहोल ने हवाई अड्डे का नाम संत तुकाराम महाराज के नाम पर रखने का प्रस्ताव मुख्यमंत्री शिंदे को सौंपा था और कैबिनेट ने खेल परिसर विकसित करने के लिए क्रिकेटर अजिंक्य रहाणे को Mumbai के बांद्रा क्षेत्र में 2000 वर्ग मीटर भूमि पट्टे पर देने को भी मंजूरी दी है। खबरों के आखिर में बात अघाड़ी में मची मारधाड़ की। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए महाविकास अघाड़ी ने seat sharing का फार्मूला बना लिया है, लेकिन इस फार्मूले से शरद पवार नाराज हैं। शनिवार को हुई बैठक को लेकर भी यहां पर शरद पवार ने कई सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि 10 दिन में हम फाइनल कर लेंगे, लेकिन Congress और उद्धव ठाकरे गुट की तरफ से कहा जा रहा है कि उन्होंने यहां पर सीटों को लेकर एक फार्मूला बनाया। आपको बता दें कि 288 सदस्यों वाली विधानसभा में Congress और Shiv Sena बराबर बराबर सीटों पर चुनाव लड़ेगी, जबकि शरद पवार की एनसीपी को चौरासी सीटें देने की बात की गई है। चार सीटें गठबंधन में शामिल होने वाले छोटे दलों के लिए रखी गई हैं। महाविकास अघाड़ी का यह फार्मूला BJP को भी परेशान कर सकता है। पिछले दिनों महाविकास अघाड़ी के नेताओं ने सीटों के बंटवारे को लेकर मीटिंग की थी, जिसमें Mumbai, कोंकण, उत्तर महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, पश्चिम महाराष्ट्र और विदर्भ की सभी सीटों पर चर्चा हुई।
इस मीटिंग में तय किया गया है कि 2019 के चुनाव पर जिन दलों को जीत मिली थी उसे बिना शर्त वो सीटें दे दी जाए। पिछले चुनाव में दूसरे नंबर पर रहने वाली सीटों पर भी फैसला हो गया। बताया जा रहा है कि इसके बाद कुल 245 सीटें तीन पार्टियों के बीच बांट दी जाएंगी। ओवरऑल ये तय किया गया है कि कांग्रेस 100 और यहाँ पर एनसीपी यानी यूबीटी जो है वो 100 और एनसीपी शरद पवार चौरासी सीटों पर चुनाव लड़ेगी। मीटिंग में ये भी तय हुआ कि एमवीए की अगली बैठक में जीती हुई सीटों पर भी फेरबदल पर चर्चा हो सकती है, मगर सीटों का कुल आंकड़ा नहीं बदलेगा। चुनावी गठबंधन के बाद Shiv Sena को 26, कांग्रेस को सैंतालीस और एनसीपी को 21 सीटों पर समझौता करना पड़ेगा। पिछले चुनाव में कांग्रेस एक सौ सैंतालीस और एनसीपी 121 सीटों पर चुनाव लड़ा था और दोनों पार्टियों को यहाँ पर 44 और चौवन सीटों पर जीत हासिल हुई थी। अब इधर बटी हुई Shiv Sena का गठबंधन BJP के साथ था, तब Shiv Sena ने 126 सीटों पर चुनाव लड़ा था और छप्पन सीटें जीतने में वो कामयाब रही थी। BJP को 105 सीटों पर जीत मिली थी। अब Maharashtra के दोनों बड़े गठबंधन में तीन राजनीतिक दल शामिल हो गए हैं, यानी कांग्रेस और उद्धव गुट और शरद पवार गुट के शामिल होने के बाद यहाँ पर सीटों की संख्या कम हो गई है, जबकि कांग्रेस ज्यादा सीटों की मांग कर रही है, उधर शरद पवार भी ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ने की बात करें। अब देखना यह है कि यहाँ पर सीटों का जो फार्मूला बताया जा रहा है उस पर कौन सहमति जताता है, लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर महाविकास आघाड़ी में सीटों को लेकर खींचतान मची हुई है। महाराष्ट्र फाइल्स में फिलहाल के लिए इतना ही। आपको हमारे इस वीडियो की खबरें कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।